बढ़वों की दलालों की और बढ़वों की एक सूची ही हमारे साथियों द्वारा यहां पेश की गई निशानिया पेश की गई, कैटेगरीज पेश की गई यह विशे रखने के पीछे हमारा जो उद्देश है वो उद्देश किसी का नाम लेकर उसको बढ़वा करार देना दलाल घोशित करना यह नहीं है तो बढ़वों और दलालों का जो फिनामिनान है यह भड़वों और दलालों का जो फिनामिनन है यह फिनामिनन आप लोगों के सामने रखना इस फिनामिनन को आपको समझाना क्यूंकि बड़वे और दलालों के नाम समय समय पर बदलते रहेंगे आज जिन लोगों के आपने नाम लिये कल वो नहीं रहेंगे कल कोई दूसरे लोग होंगे तो समझ से अकिवल नाम लेने से हल नहीं होने वाली तो समय समय पर ये जो भड़वा गिरी और दलाल गिरी समाज में जो चलती है ये किस प्रकार से चलती है ये क्या है इसको समझना इसको पहचानना और इसको हमारे समाज में लोगों को सिखाना कि भे इसको कैसे पहचाना जाए उसकी पहचान समाज में देना ये इस चर्चा के इस विशे को रखने का उद्देश है आप में से बहुत लोगों ने बहुत से लोगों ने बंबई देखी होगी बंबई में आप लोगों ने Gateway of India देखा होगा चौपाटी देखी होगी जूबीच देखा होगा बंबई में एक और बहुत देखने वाली चीज है लेकिन आम तोर पे बंबई देखने के लिए जो लोग जाते है वो उस चीज को उस जगह को नहीं देखते उस जगह का नाम है Falkland Road वो देखने वाला इसलिए है कि उस Falkland Road पर बंबई की वेशाय रहती है और Falkland Road पर कौन सी वेशाय रहती है मैं कई बार अपने लोगों को बताता हूँ क्योंके कई बार जो सामनेवादी और समाजवादी लोग है जो पुरगामी लोग है वो ये कहते कि वेशा की कोई जात नहीं होती वेशा वेशा होती है मैं कहता हूँ नहीं वेशा की भी जात होती है त्यूंकि फॉक्लेंड रोड पर जो वेशाय रहती है और धंदा करती है वो बहुजन समाज की है वो बहुजन समाज की जातियों से है एक वेशा ब्रामनों की भी लड़किया वेशागिरी करती है लेकिन ब्रामनों की लड़किया वेशागिरी लगजरी के लिए करती है बहुजन समाज की लड़किया जो वेशागिरी करती है वो मजबूरी लाचारी पीड़ा और पेट के लिए वेशागिरी करती है तो ये जो फॉक्लेंड रोड है फॉक्लेंड रोड में वेशागिरी चलती है वेशागिरी वेशाय रहती है और ये वेशाओं के वेशाओं को ग्रहाक दिलवाने का कारम उनके पास ग्रहाक लेके जाने का या ये वेशाओं ग्रहाक लाने के लिए भड़वे और एजेंस रहती है तो वो आपको जीने के सिरी पर या उसके इर्दिर्दी जो लोग घुमते रहते और वो आपको उस वेशा तक पहुंचाते हैं वो लोगों को वेशा तक पहुंचाते हैं उनको वहां की भाषा में भड़वे और दलाल कहा जाता है तो ये भड़वे और दलालों का जो फिनामिना है ये फिनामिना केवल वहां तक ही सिमित नहीं है उसने आज भारत की भारतिय जीवन का सारा क्षेत्र व्यापा हुआ है ये भड़वे और दलाली भड़वे और दलालों का जो निर्मान है ये निर्मान जो प्रतिकरांदिवादी लोग करते है जो शाशक जाती के लोग हमारे बीच में जो भड़वे और दलालों का जो निर्मान करते है ये उनको क्यों करना पड़ा सबसे पहले तो ये बात आपको समझना होगा क्या मजबूरी है क्योंकि ये उनकी भी मजबूरी है कुछ लोगों नहें RPI के नेताओं के बारे में कहा मैं हमेशा ये बोलते रहता हूँ और कभी कभी मजाग से बोलता हूँ कि आर्पियाय के नेताओं को भड़वे और दलालों का नाम देना ये भड़वे और दलालों के नाम का अपमान है उनको तो महान बोलना चाहिए बहुत महान लोग है वो मैं तो महाराश्रा में उनके बारे में कहते रहता हूँ मैं उनके बारे में बाती मत करो, वो बहुत महान लोगे तो ये जो भड़वे और दलाली का जो फिनामिना है इस फिनामिनी की सुरुवाद वैसे 1932 से होती है जब पूना पैक्ट हुआ गांदी जी के आमर अन्जिशन से जो पूना पैक्ट गांदी और अमबेड करमे के बीच में हुआ उससे ये भड़वे और दलालों के निर्मान की प्रक्रिया शुरू हुई लेकिन आजादी के बाद ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई ये इतनी बढ़ गई कि 1952 का जो पहला संसदिय चुनाओ हुआ उस संसदिय चुनाओ के नतीजे जब बाबा साब अमबेड करने देखे तो बाबा साब अमबेड करने जिस राजनितिक आरक्षन से भड़वे और दलालों का निर्मान हुआ बाबा साब ने 1952 में इस राजनितिक आरक्षन को समाप्त करने की मांग की थी कि हमेरा राजनितिक आरक्षन नहीं चाहिए तो ये जो भड़वे और दलालों की निर्मान की जो प्रक्रिया है इसके पीछे का मूल कारण है भारत में प्रोड मताधिकार का लागू होना बात को आपको ठीक से समझना होगा प्रोड मताधिकार का मतलब है क्योंके गांदी और उनकी कॉंग्रेस जो बात आज वरतमान में बीजेपी के लोग कह रहे है क्योंके कल हम सवविदान के बदलाओं पर बातचीत करने वाले है कुछ बाते उस समय भी आएंगी आज जो लोग RSS के माध्यम से संगपरिवार के माध्यम से जो लोग आज ये बात कर रहे हैं सवविदान में बदलाओं किया जाए और मतदान का अधिकार केवल इलाइट पढ़े लिके लोगों को संपत्ति वालों को दिया जाए सुल्जे हुए लोगों को दिया जाए राजनीती का स्थिर्ता वो जो कहते है उसको रोकने के लिए वो इमांग कर रहे है हमें इतियास को भूलना नहीं चाहिए के आजादी के पहले गांधी और उनके कॉंग्रेस ने यही स्टेंड लिया था के मतदान का अधिकार केवल पढ़े लिके लोगों को हो केवल सिक्षित लोगों को हो या संपत्ति धारन करने वाले लोगों को मतलब समाज के जनसाधारन को आम आदमी को मतदान का अधिकार ना दिया जाए लेकिन अंग्रेज शाशक थे हमारे देश को उन्होंने गुलाम बनाया लेकिन अंग्रेज इमानदार लोग थे इमानदार शाशक थे और इमानदार शाशक होने के नाते उन्होंने जब बरतानिया में प्रौड मतदान का अधिकार सभी को दिया तो वही सिद्दान उन्होंने उनके गुलाम देश को भी लागू किया और उन्होंने यहां के नागरिक को को भी प्रौड मतदान का अधिकार दिया कि जो जो बालिग है उसको मतदान करने का अधिकार है चाहे वो भिकारी हो चाहे वो महतरानी हो या चाहे वो इंदिरा गांदी हो ये प्रोड मतदान के अधिकार का करीश्मा इतना अजीब है ये प्रोड मतदान के अधिकार नहीं समाज में वो सिद्दान्त की स्तापना की One man, one vote and one vote, one value मतलब एक महतरानी के मत का भी उतना ही मुल्य जितना इंदिरा गांदी के मत का मुल्य है इंदिरा गांदी प्रोडान मंतरी है ठी तो इससे देश में एक स्तीटी बिलकुल स्पष्ट हो गई हमारे सामने नहीं हुई ब्राम्मन वादियों के सामने हुई प्रतिकरांती वादियों के सामने हुई इस देश की शाशक जातियों के सामने एक स्तीटी उबर कर आई कि जिनका देश पर शाशन है उनके पास vote नहीं है मत नहीं है और जिनके पास मत नहीं है उनके हातों में शाशन नहीं है लोकतंत्र कहता है कि जिनके पास मत है उनका शाशन होना चाहिए लेकिन ब्रामन नी समाज व्यवस्था ब्रामनी समाज व्यवस्था के वजह से जब देश में लोकतंत्र लोकतंत्र की प्रक्रिया लागू हो गई तब ये स्थिती थी कि जिनके पास शाशन था अंग्रेज अंग्रेज उने बहुत अच्छा काम किया सारा काम किया सारा काम ठीक किया किवल एक बात एक बात अंग्रेज उने बहुत बुरी की शायद आज अंग्रेज इस बात के लिए पच्टाते होंगे कि अंग्रेज उने इस देश को आजादी देते वक्त इस देश के शाशन सुत्र सदियो पुराना जो सदियो पुराना जो शाशक वर गए हमारे देश में ब्राह्मन वाद के आदार पर उसी के हाथ में सोब कर उन्होंने इदेश छोड़ा तो ये सारी बातों ने जो लोकतांत्री का धिकार हमें मिले उसको सब काउंटर कर दिया तो शाशन उनके हाथों में हर पाँच साल के बाद में चुनाओ फेस करना है उनको लेकिन चुनाओ चुनाओ फेस करकर चुनाओ का सामना करकर चुनाओ के माद्यम से सरकार बनानी है लेकिन वोट उनके पास में नहीं तो जिनके पास शाशन है उनके पास में वोट नहीं जिनके हाथों में जिनके पास वोट है उनके पास में शाशन इसलिए जिनके हाथ में सत्ता है उनोंने वोट उनको मिलाने देने के लिए उनोंने भड़वे एज़न्ट गिरी का काम किया हमारे बीच में जिनके पास वोट है जिन लोगों के पास वोट है उनके बीच में उनमें से ही एजंट्स प pledge करना शुरू किया हम्दाबाद ये गुजरात जो है गुजरात में तो आप लोगों को मालूम होगा कि आम तोर पर एक बनिया प्रहुत्ती है हमारे शडूल कास के लोगों में भी एक किसम की बनिया प्रहुत्ती है मैं देखता हूँ बहुत व्यवारिक है गुजरात के लोग चतुरे व्यवारों में और वास्तोवादी व्यवारों में तो वो इस बात को इस फिनॉमेना को बहुत अच्छे से जानते है कि गुजरात में वो कोई चीज अगर आप मार्केट में खरीदने के लिए जाती है तो जिसके दुकान से आप खरीदते है वो उस चीज का प्रोडिूसर ने होता, निर्माता नहीं होता, उत्पादक नहीं होता, उत्पादक कोई और होता है, वो बेचने वाला होता है, वो अपने आपको एजेंट कहता है। उस एजेंट के जरी हमको उस चीज को खरीदना पड़ता है तो जिनके पास वोट है उनको अपने वोटों का उपयोग मालूम नहीं उपयोग और प्रयोग करना वो जानते नहीं और जिनके हाथों में सत्ता है उनके पास वोट नहीं है इसलिए सत्ता जिनके हाथों में उन्होंने वोट जिनके पास वोट है उनके वोट लेने के लिए उनके वोट खरीदने के लिए उनके वोट मिलाने के लिए उन्होंने हमारे बीच में एजेंट्स पैदा किये ये एजेंट्स और भड़वेगिरी का सबसे निर्मान की सबसे बड़ी सबसे बड़ा कारण है और ये आज ये तो राजनीती का हो गया लेकिन आज की जो भड़वे गिरी और दलाल गिरी जो है ये किवल राजनीती तक सिमित नहीं है ये सारे जीवन के सारे दूसरे क्षेपरों में आ गई है और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि राजनीती की भड़वे गिरी तो राजनीती की भड़वा गिरी जो है वो आज हमारा आम आदमी है हमारे समाज का जो आम आदमी है वो तो आज काफियत तक पहचान लेता है लेकिन दूसरे क्षेपरों की जो भड़वे गिरी है वो अभी पहचाना वो तो हमारे प्रेलिखे लोगों को भी पहचानना मुश्किल होता है तो आज की जो राजनीती की जो भड़वे गिरी है वो तो समाज के सामने नंगी हो गई है आज का हमारा आम आदमी भी जानता है कि उसके नाम पर जो लोग जो उसके ही जाती का या उसके ही समाज का जो आदमी चून कर जाता है वो भड़वाई है यह उसकी मजबूरी है कि वो उसको ओड़ देना पड़ता है लेकिन वो यह जानता है कि मैं भड़वे कोड़ दे रहा हूँ लेकिन आज की जो समस्या है वो समस्या अलग है वो यह है कि आज बुद्धी जेवी क्षेत्र पर भी सबसे जादा और सबसे भयानक भड़वागिरी पैदा हो गई है intellectual prostitution जिसको कहते है हमारे समाज में जो बुद्धी जेवी वर्ग के नाम पर जो लोग पैदा हो गए है वो बहुत जादा भयानक भड़वागिरी कर रहे है एक माने में वो वेश्या गिरी कर रहे है उनको अंग्रेजी में intellectual prostitute कहा जाता है